हातरस मामले में एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है हातरस मामले में एक नकली महिला पिड़ित परिवार में मृतका की नकली भाभी बन कर रह रही थी और परिवार की तरप से बयान भी दे रही थी इसके बाद से हात्रस मामले का नक्सली और कॉंग्रेस का कनेक्शन सामने आ रहा है बताया जा रहा है कि उक्त भावी सितम बर 16 से 22 तारिक तक परिवार के साथ रही और इस दोरान अपने नक्सली आकाउं से भी संपर्क में थी हातरस मामले में कतित फैक भावी के कतित नक्सल कनेक्शन और मार्क्सवादी कनेक्शन के बाद सोसल मीडिया पर अब इसके कॉंग्रेसी सम्मंद का फरदा फास हो गया है मीडिया रिपोर्स में इस महिला के बारे में दावा किया जा रहा था कि वह पीडित परिवार वालों के घर में मृतका की फैक भावी बनकर रह रही थी यह भी माना जा रहा है कि यह महिला मीडिया और पिडिक परिवार से मिलने आ रहे राज़तिक दलों से क्या और कैसे कहना है इस बारे में परिजनों को सिखाने का काम करती थी हाथ रसमें पिडिक परिवार के घर में नकली भावी बनकर रहने वाली आरूपित दॉक्तर राज कुमारी बंसल अब लगातार अपने वयान भी बदल रही है और पिडिकता की भावी या बेहन होने से भी इंकार कर रही है वहीं Twitter users ने कतित नक्सली महिला का connection कॉंग्रेस से भी होने का दावा किया है लेके का सेपाली वयद ने अपने Twitter अकाउंट से मध्यपरदेश जबूलपूर की रहने वाले कतित नक्सली महिला के नाम से एक Twitter अकाउंट खोज निकाला है उन्होंने दावा किया है कि यह अकाउं का screenshot भी शेयर किया है आपको बताने की पीडिता की असली भावी ने भी अपने एक बयान में उनके घर में दो सप्ता से रह रही कतित नक्सली महिला का नाम भी राजकुमारी ही बताया है पोस्ट किये गए स्क्रीन सॉट में सर्फाली ने कई और खुलासे भी किये हैं इस मह प्रियंकात गांदी द्वारा रची गई साजीस की ओर भी सेफाली ने इसा रखिया शेयर किये गए स्क्रीन सॉट में ट्विटर यूजर ने बताया कि राजकुमारी बंसल कॉंग्रेस समर्थक है जो कि उनके ट्विटर एकाउंट से भी पता चलता है राजकुमारी बंसल नाम की इस महिला ने स्विकार किया कि वह हाथरस पिडित परिवार के बीच गई थी उन्हें इस वीडियो में यह कहते हुए सुना जा सकता है कि वह फोरेंसिक एक्सपर्ट है और इस समझ में ही कुछ मदद करने के लिए वह हाथरस गई थी राजकुमारी बंसल अब भी खुद को परिवार का सदस्य नहीं बताया कहा जा रहा है कि वह कटना के दो दिन बाद ही पिडित परिवार के साथ रहने आ गई थी तो फिलहाल इस कबर में वस इतना ही इस बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताए वीडियो को जादा स्यादा सेर कीजि जय हिंड जय भारत